तस्वीरों में आप देखिए कि किस तरीके से यहाँ पर भारी भरकम हथियारों के से लेस ये सुरक्षा बल जो है यहाँ पर कड़कती धूप में चप्पा चप्पा खंगाल रहे हैं, क्योंकि एक बड़ा आतंकी हमला हुआ है। घात लगाकर आतंकियों ने हमला किया है। पाकिस्तान में बैठक हुई है, खास जम्मू संभाग में इस हमले की प्लानिंग भी हुई है और जम्मू संभाग में ये पहला हमला नहीं है। करीब तीन से चार सालों से जम्मू राजौरी पुंछ में आतंकी घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही हैं। ये एसओजी के जवान, सीआरपीएफ के जवान अपना अपनी कमान संभाले हुए हैं और बेहद मुश्किल हो जाता है जब इस तरह की आतंकी घटनाएं होती हैं और आतंकियों को ढूंढना, निस्तानाबूद करना उतना ही मुश्किल हो जाता है जितना मुश्किल इन घने जंगलों में आना और पहाड़ियों चढ़ना आना। हालांकि बुलेट प्रूफ जैकेट और भारी भरकम हथियारों के साथ ये जवान अपनी कमान संभाले हुए हैं। आंखों में एक आग, एक ज्वाला दिख रही है। दुश्मन को निस्तानाबूद, दुश्मन को खात्मा करने के लिए इनकी आंखों में वो जो ज्वाला, वो गुस्सा आप देख रहे हैं।
मैं इस वक्त कठुआ के उसी इलाके में मौजूद हूं जहां घात लगा के कल आतंकवादियों ने सेना के काफिले को निशाना बनाया, जिसमें 5 जवान जो हैं वो शहीद हो गए और ये पांचों जवान उत्तराखंड के रहने वाले हैं और लेकिन इनकी शहादत का बदला लेने के लिए सेना के जवान और सिक्योरिटी फोर्सेस लगी हुई है। आप देख सकते हैं कि अभी भी इस समूचे इलाके में गहन तलाशी अभियान जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से चला, चलाया गया है और इस बात को यकीनी बनाना है कि किस तरह का कोलेटरल डैमेज ना हो, इसीलिए बहुत ही एहतियातन जिस इस ऑपरेशन को जो है आगे ले जाया जाएगा। जो सीनियर ऑफिशियल्स हैं सेना के वो भी मौके पे पहुंच चुके हैं और एसओजी और सेना के जवान और साथ में स्निफर जो डॉग्स हैं वो उनकी भी मदद ली जाएगी ताकि जो आतंकवादी इन्हीं पहाड़ों पे कहीं ना कहीं छुपे हुए हैं और उनको ढूंढ निकालने के लिए सेना जो है अपनी कोशिशें उन्होंने तेज कर दी हैं। जिस तरह का यह अटैक हुआ है हर कोई गुस्से में है, सदमे में है, क्योंकि काफी लंबे समय के बाद जो है कठुआ में इस तरह का अटैक हुआ है और ये बहुत चिंता की बात इसलिए बन जाती है कि यहाँ जो फॉरेन, जो पाकिस्तानी टेररिस्ट यहाँ पे मौजूद है, ये कभी भी कि, किसी भी वक्त जो है हमला कर सकते हैं, सेना पे कर सकते हैं। अमरनाथ यात्रा भी चल रही है उस पर भी निशाना साध सकते हैं। तो ऐसे में सिक्योरिटी फोर्सेस के सामने चैलेंज यही है कि चाहे मुश्किलें लाख हों, चाहे जितने भी चैलेंजेस हों, जल्द से जल्द जो है इस ऑपरेशन को अपने अंजाम तक पहुंचाना है और उन आतंकवादियों को ढूंढ निकाल के उनका सफाया करना है। कैमरामैन नारायण दत्त के साथ राजेंद्र, News18 Kathua.